Marketing Specialist एक ऐसी पोश्ट होती है जिसके उपर जवाबदारी होती है कि भाई positive marketing जो है product की जनता के बीज में हो और जाधा से जाधा प्रचार भी हो और लोग उसे पसंद भी करें और जिससे की sales में काफी ताधा help मिले जिससे की जाधा से जाधा लोग company के बारे में जाने प्रोड परसन होता है बहुत सारे अलग-अलग aspects आपको उनके दिखेंगे और बहुत सारी उनके अंदर जो है आपको skills दिखाई देगी तो उन में से कुछ आपके अंदर होनी चाहिए जब आप शुरू कर रहे हैं जैसे कि market research का knowledge आपको होना चाहिए क्योंकि आप marketing में काम करेंगे तो आपको market research करते आना ची किस प्रकार के लोग किस तरीके का data consume करते हैं किस तरीके के लोग किस तरीके की चीजे पसंद करते हैं आपको लोगों के विभार के बारे में पता होना ची ताकि आप अपनी target audience चुन सकें कि आपको किसे target करना है और उस हिसाब से क्या आपका product है और आपका product जिस तरीके का है उस तरीके के audience आपको तो market research यहाँ पर बहुत अधा जरूरी हो सकता ताकि आप gauge कर पाएं कि यह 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 sector है जहां पर मैं marketing कर सकता हूं आप समझे कि रिखिस्तान में रेद बेचने निकलेंगे तो फिर क्या ही हो जाएगा तो market research यहाँ पर बह करते आना चाहिए अब आपने data तो निकाले लेकिन उसको analyze करना है समझना है कि क्या क्या आपके target areas होंगे किस जगह पर कितनी sales आप कर सकते हैं किस तरीके का campaign आप कर सकते हैं तो marketing जादा अच्छी हो पाएगी उतने जादा अच्छे उतने जादा से जादा लोगों तो आप पहुच पाएंगे यह निकालते आपको आना चाहिए content management system के साथ proficiency होनी चाहिए देखिए आप एक marketing specialist है तो आप यह निकाल सकते हैं कि किन किन जगों पर marketing करने की जरुवत है क्या क्या तरीके आप इस्तमाल करने वाले हैं लेकिन आज के समय में सबसे ज्यादा जो चलता है वो है digital marketing क्योंकि यहाँ पर लोगों तक पहुचना काफी ददा easy है हर एक इंगान अपने हाथ में phone रखता है आप social media के मार्दम से उन तक पहुच सकते हो तो ऐसे समय पर आपको अलग content बनाना होगा आप समझे आप अपना social media school कर रहे है और उसी समय आपको एक complete दिखता है आपने तुरंट सुन कर दिया तो वो चीज हाँ कुछ समय पहले वो भी हुआ करता था लेकिन अब देखे market ऐसा हो गया कि हम reels देख रहे होते हैं तो integration करना होता है किसी एक particular reel में किसी बड़े celebrity के हाथ में आपका product दिख गया या फिर यह सारी चीज है तो इस तरीके से अप्रोच करना है या फिर आप खुद कुछ ऐसे बना करके अलग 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 प्लेटफार्मस पर दिखा सकते हैं तो बहुत सारे तरीके हैं तो आपको content management करना अच्छे तरीके साना चाहिए कैसे आप जो है लोगों तक पहुंचेंगे देखे communication skill बहुत जादा जरूरी हो आपको बहुत सारी अलग-अलग teams भी handle करनी है आपको बहुत सारे लोगों से मिलना भी है बहुत सारे लोगों को अपने ideas भी समझाने है ठीक है जैसा मैंने कहा था कि आपको creative होना है आपके ideas जो है वाएंगे तो आप सभी को अच्छे समझा सके प्रेजें प्रेजेशनल skill आपका product या आपके service है जह है लोगों के सामने present होगी तो आपसे काफे ज़्यादा proficiency communication में presentation में expect की जाती है creativity आपकी काफी अच्छे level की होनी चाहिए ऐसा इसलिए कि आज के समय में लोग बहुत ज़्यादा तेजी में रहते हैं बहुत जल्दी में रहते हैं लोगों को नह पाकरशित होते हैं वरना हमको कोई मतलब नहीं है और वो चल रहा है चलने तो हम आगे बढ़ जाते हैं बहुत बार हम ध्यान भी नहीं देते हैं इस वज़े से एक marketing specialist का काम होता है कि आप उतने जादा creative हो अब यह नहीं कि आपको हर panel खुद से बनाना या हर real खुद से बन होगा अच्छा होगा और जितने अच्छे से आप अपने customer को समझ पाएंगे उतना ही जादा उनके हिसाब की आप चीज़ें बना पाएंगे उनके हिसाब का आप marketing strategies रख पाएंगे तो creative होना आपके लिए बहुत सारे काम जो है आपके सही से नहीं हो पाएंगे तो being a marketing specialist जिससे की digital marketing जो है वो अच्छे से चलती रहे और online वाला portion जो है आपका सटीक तरीके से लोगों तक पहुंचता रहा है तरह तरह के campaign जब हम करते हैं कि social media के तो हमने campaign कर दी हमने यह एक भी कर दी हमने banner भी चपवा दी उसके बाद अगर result आ रहे हैं तो positives कितना आ रहा है हमन को cover किया जा सके यह सारा काम होगा एक marketing specialist का इसके अलावा दोस्तों एक marketing specialist को CRM का knowledge होना भी बहुत अज़रूरी है CRM का मतलब होता है customer relationship management अब क्योंकि आप marketing specialist है तो आप marketing कर रहे हैं इसे आपके बहुत सारे clients बनते हैं बहुत सारे customers बनते हैं जिनको आपको लंबे समय तक hold करना है जितना जादा आप अच्छे से service दे पाएंगे जितना जादा अच्छे से उनके साथ communication रहेगा जितने अच्छे से आप उन्हें manage करेंगे कितना यहां पर बनता रहेगा अगर आप बात करेंगे कि marketing specialist की salary क्या है तो बता दूं 10 से 11 लाग रुपए average salary होती है per annum एक marketing specialist की हां कुछ एक company आपको काफी चोटे साइद में मिल जाएगी यहां पर इतना दादा payment नहीं होगा तो वहां पर भी लग पांच-साड़े पांच आनी चाहिए और team leading आपको आनी चाहिए जैसे कि हमने समझा हमें तक कि आपके पास दो से तीन teams हैं आपको अलग-अलग team से जिनको plan बना कर देना है उनके साथ काम भी करना है उनको guide भी करना है इसके लिए आपको पढ़ाई कितनी लगेगी तो भाई पढ़ाई लगेगी आपको marketing, communication या related field में आप bachelors हो कम से कम साथ ही साथ आपको HTML का knowledge हो आपको Adobe Acrobat का knowledge हो आपको softwares जो है वो चलाते आने चाहिए अलग-अलग पर जो content creation में use होते हैं ताकि आप सभी की काम को अच्छे तरीके से supervise कर सको आप सभी को अच्छे तरीके से guide कर सको और obviously जो भी marketing specialist के skills उसकी सहालेदी के बारे मैंने आपको बताया अगर आपको अभी कोई सवाल आते हैं तो आप comment section में पूछ सकते हैं वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताईएगा thank you